Welcome back to another vlog. अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो welcome back to my channel. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने कपड़े प्रेस कर लिए हैं। काफ़ी दिन से मैंने कपड़े प्रेस नहीं किए हुए थे और आज मैंने लेना है shower. तो मैंने कहा क्यों ना आपके साथ थोड़ी सी वो रूटीन शेयर कर दें। ये मैं निकाल लेती हूँ सूट आज के लिए और बाकी मैं उठा दूँगी। और बाल इतने ज़्यादा झड़ रहे हैं कि झड़ झड़ के झाड़ू बन गए हैं और बिल्कुल भी ऐसे लगता है बिल्कुल ही अब जो है ना अल्लाह माफ़ करे अल्लाह माफ़ करे गंजापन आ जाना है। तो ये मैंने टोट के देखे हैं बहुत ज़्यादा, तो ये मुझे इजी लगा और मैंने कहा ये सबसे ईजीएस्ट क्यों ना इसको परफॉर्म करके देखूं कि क्या ये मेरे बालों के लिए इफ़ेक्टिव रहेगा कि नहीं रहेगा।
तो मैं क्यों है?
ये मैंने प्रिपेयर कर लिया फर्मेंटेड राइस वाटर। ये पूरी रात मैंने चावलों को इसमें अच्छी तरह वॉश करके तो भिगो दिया है और अब सुबह ये मैं पहले क्या करूँगी, पहले किसी भी नॉर्मल शैम्पू से अपने बाल धो लूँगी और उसके बाद ये उसके अंदर बालों को डिप करूँगी, अच्छी तरह से जड़ों में लगाऊंगी और जड़ों में लगाने के बाद मैं इसको एक घंटे के लिए तकरीबन ऐसे ही छोड़ दूँगी। एक मंथ मैंने ये करना है, फिर मैं आपको बताऊंगी कि इसका रिज़ल्ट क्या रहता मेरे बालों पे। यानी मैं ऑन एंड ऑफ करूँगी वीक में तीन से चार दफ़ा। मैं अपने हाथों पे अप्लाई करती हूँ, वो है वैसलीन का लोशन। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि मैंने कहा क्यों ना आज आपके साथ रिव्यूज़ शेयर कर दूं अपनी मशीन के जो epilator है जिससे मैं हेयर रिमूव करती हूँ। बिल्कुल इससे अच्छे हेयर रिमूव होते हैं, ये ट्रिमर के तौर पे काम करता है। और ये है मेरी मशीन, ये Braun की है और सिल्क ऐप ये epilator है और इसमें डिफरेंट डिफरेंट तरह के आते हैं। मेरा ये सिंपल है, ये सिंगल वाला ही है, इस पे ब्लेड, ये ट्रिमर है जिससे थोड़ी सी आपको पेन होती है, लेकिन it's like जैसे आप विक्स करते हो उस तरह से आपकी स्किन ना इसके बाद करने से पहले मैं इन दोनों चीज़ों का अपने हाथों पे मसाज करने लगी हूँ और उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि ये कैसे इसको यूज़ करते हैं। और बिल्कुल इजी है और अच्छी है, बिल्कुल ऐसे आपको लगेगा जैसे आपने वैक्स की हुई है। इसमें बिल्कुल जड़ों से बाल इसके रिमूव होते हैं इस मशीन से। Braun की है ये, काफ़ी अच्छी है।
तो पहले मैं ये अप्लाई कर देती हूँ और फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो जी जितनी ज़रूरी है मुंह की केयर, यानी बूथा जितना अच्छा दिखे उससे भी कहीं कहीं ज़्यादा ज़रूरी है कि हमारे हाथ और पाँव भी अच्छे दिखें। तो यहाँ पर जी मैं अपने हाथों की थोड़ी सी उनकी लेपा थोपी करके उन पे एलोवेरा जेल और पहले मैंने लोशन को अच्छी तरह से मसाज किया, फिर उसके बाद एलोवेरा जेल को करूँगी और इसके बाद मैं करूँगी रिमूव। और इसके बाद जो सॉफ्ट सी स्किन आपकी आएगी इसका अलग ही चार्म है। तो यहाँ पर बस यही हो रहा था, थोड़ी सी अपनी केयर केयर हो रही थी और कुछ ख़ास नहीं हो रहा था आज के दिन में। और हाँ, जब मैंने shower ले लिया था तो उसके बाद भाभी आ गई थी बच्चों के साथ, तो काफ़ी ज़्यादा मैं उन्हीं के साथ बिज़ी रही। तो यहाँ जी मेरा ये कंप्लीट हो गया था, ये दोनों चीज़ें मैंने लगा ली थी। अब इसके बाद मैं अप्लाई करने वाली थी epilator को, तो वो मैंने आपको दिखाना है, तो चलें देखते हैं वो कैसे अप्लाई करना है।
इसकी आवाज़ तो काफ़ी
अच्छी सॉरी अच्छी नहीं होती, का आवाज़ तो काफ़ी ज़्यादा तेज़ होती है। इसको मैंने जब स्विच जब हम इसको प्लग इन करते हैं ना तभी इसकी शान शान शुरू हो जाती है जब इसको ऑन करें। सबसे अच्छी बात जो मुझे इसकी लगती है ना कि इसके साथ जो लाइट अटैच है उसकी वजह से आपको बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं होती, आपको ये नहीं है कि बाल आपको नज़र नहीं सही आएंगे। बाल इससे इतने अच्छे नज़र आते हैं और इतने अच्छे रिमूव होते हैं, बिल्कुल इससे आपको कोई इस तरह से लाइट का भी इशू नहीं रहेगा। लेकिन इसका ये होता है कि ये स्विच के साथ ही ऑन होती है, ऐसे ऑन नहीं होती। और जी आपका हालचाल पूछना वीडियो के स्टार्ट पे भूल गई थी, क्योंकि आज मैंने ऐसे ही लाइव जो है ना मतलब रिकॉर्डिंग की थी, पहले से रिकॉर्ड किया था। कुछ मैंने पार्ट है जो मैंने वॉइस ओवर किया था क्योंकि मशीन की वजह से शोर बहुत ज़्यादा था। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर साफ़ सुथरा सा हो गया है। तो जी मैं क्या कह रही थी, मैं ये कह रही थी कि मैंने आपका हाल चाल नहीं पूछा और उम्मीद है उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और खैर खैरियत से होंगे। आप समझे ये गलती से वीडियो का फर्स्ट पार्ट जो है ना वीडियो के लास्ट में मैंने बोल दिया है, लेकिन कोई बात नहीं, तरह की चीज़ें चलती हैं।
होता है इस चल।
तो अब जी हो गए थे मेरे अच्छे से बाल रिमूव। ज़्यादा मैंने हाथों पे किया था क्योंकि मैंने आपको बताया था मेहमान आ गए थे। फिर मैंने कहा आज की वीडियो तो कंप्लीट करूं, मैं आपको दिखा दूं इसको यूज़ करके। उसके बाद जी हम लोगों ने दोपहर का खाना कोई ख़ास नहीं खाया था, पहले से ही सालन बना हुआ था जो कल का, क्योंकि दोपहर के टाइम गैस बहुत कम होती है तो आज मैंने इसलिए खाना नहीं बनाया था। तो यहाँ मैंने मंगवा लिए थे समोसे।
तो समोसे खा रहे थे हम लोग, काफ़ी मज़े के थे मीठी चटनी के साथ। इनका मुझे मीठी चटनी ज़्यादा पसंद है, वो जो चने होते हैं ना मैं वो कम कम ही लेती हूँ, मुझे मीठी चटनी के साथ ज़्यादा मज़ा आता है। तो यहाँ मैं बना रही थी चार बजे की चाय। आपको पता है मैं थोड़ा सा चार बजे की चाय का अहतमाम कर रही करती हूँ। तो यहाँ बच्चे कुछ मेरे बिस्किट ही रह गए थे बेचारे, तो वो मैंने ले लिए थे चाय के साथ। तो उम्मीद करती हूँ आज मेरी छोटी सी वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी और वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ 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 लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और इसी तरह से मैं आपके साथ अपने छोटे छोटे से vlog शेयर करती रहूँगी।
तो वीडियो को।
मिलते हैं अगले vlog में। आज के लिए इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़।